Assalamualaikum, आज का हमारा topic है relationship of biology with other sciences इसमें हमने देखना है कि जितनी भी science की branches हैं वो एक दूसरे के साथ उनका कोई ना कोई जो है वो relationship जो है वो होता है biology जो है वो बाकि सारी sciences जितनी भी physics, economics, math हर एक के साथ जो है वो connect है और यही आज की topic में हमने जो है वो discuss करना है इसमें हमने देखना है कि जो भी animals होते हैं उनके जितनी भी movement हो रही होती है उसमें जिस हम biology नहीं देखते हैं बलकि उसके अंदर हमने देखना होते है physics के जितनी भी law of motion है और इस से फिर interdisciplinary sciences जो है उनकी basis बनती है मतलब अगर हमने movement पढ़नी है animals में तो उसके साथ हमें उस physics भी पढ़नी पढ़ेगी और physics में हमें law of motions पढ़ने पढ़ेंगे तो इस तरह यह सारी जो है एक दूसरे के साथ लिंक होती है तो उनको हम disciplinary sciences भी जो है उनकी basis जो है उनकी बनती है इसमें सबसे पहले जो है वो हम देखेंगे वो है बाईो physics मतलब बाईो और physics का आपस में क्या जो है वो sciences का क्या relation है इतने भी physics के principle है वो सारे के सारे biological phenomena's में जो है वो अपलाए होते हैं जैसे के physics के जितने भी working principle है liver के अंदर वो सारे के सारे जो है वो ऐनिमल्स की लिम्स में जो है वो यूज हो रहे होते हैं तो फिजिक्स के जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो ऐनिमल्स की लिम्स के जो प्रिंसिपल से हैं वो बियॉलोजी के अंदर जो है वो यूज हो रहे होते हैं तो physics के जितने भी principle है वो applicable है biological फिनोमिना में और जितने working principle है liver in physics में वो जो है वो link है limbs of animals में biology में next step biochemistry, biochemistry में जो है वो हमने bio और chemistry के अंदर relation देखना होता है chemistry के जितने भी different compounds और process हो रहे होते हैं chemistry के अंदर organisms में जितने भी compounds और process हो रहे होते हैं वो सारे जो है वो link कर रहे होते हैं chemistry के साथ by the organisms में जितने भी biological functions होते हैं उनके अंदर chemistry जो है वो present होती है in the form of different compounds and substances and processes जिनमें से एक example है photosynthesis and respiration अब photosynthesis and respiration में कैसे chemistry involved है जब हम photosynthesis and respiration पढ़ते हैं तो बहुत ज्यादा हमने इसमें reactions वगरा देखने होते हैं carbon dioxide के oxygen के glucose के तो वो सारे क्या हैं वो सारे chemistry ही में जो है वो आते हैं तो इस तरह जो biology है chemistry के साथ जो है वो relate करती है उसके बाद next है हमारा biomathematics bio mathematics का relation कैसे हो सकते हैं